आदरणीय साथियों, प्रणाम। इस वीडियो में हम हरिपत्र मुद्रा से संबंधित प्रारूप के बारे में जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। हम देखेंगे कि इस प्रारूप को कैसे भरा जाता है। साथियों, यह प्रारूप दो भागों में है। भाग एक में उपयोग की गई हरिपत्र मुद्राओं का रिकॉर्ड तैयार किया जाना है और भाग दो में हरिपत्र मुद्राओं का हिसाब लिखा जाना है। आइए इसे समझते हैं और इन दोनों में अंतर को भी देखते हैं। सबसे पहले कॉलम में निर्वाचन क्षेत्र, अपनी विधानसभा का क्रमांक और नाम लिख दीजिए। जैसे यहाँ उदाहरण के तौर पर लिखा है 190 बड़वानी अजजा। मतदान केंद्र का संख्यांक, जिस मतदान केंद्र पर आप निर्वाचन करने के लिए नियुक्त हुए हैं उसका क्रमांक और नाम लिख दीजिए। जैसे यहाँ लिखा हुआ है उनचास बोकराटा। इसके बाद कंट्रोल यूनिट का क्रम संख्यांक। साथियों, इसे नियंत्रण इकाई भी कहते हैं। इसका क्रम संख्यांक इसके नीचे के कॉलम में लिख दीजिए। जैसे यहाँ उदाहरण के तौर पर लिखा है बी सी यू एफ तीस अड़तालीस पचास। आप अपने को प्राप्त कंट्रोल यूनिट पर लगे स्टिकर की सहायता से उसका क्रम संख्यांक देखिए और सही सही उस क्रम संख्यांक को यहाँ पर लिख लीजिए। अगला कॉलम है उपयोग में लाई गई हरिपत्र मुद्राओं का क्रम संख्यांक। हरिपत्र मुद्रा को पेपर सील भी कहा जाता है और कंट्रोल यूनिट में इसका उपयोग किया जाता है और एक ही प्रयोग में आती है। हरिपत्र मुद्रा पर एक नंबर लिखा हुआ रहता है, उसी को उसका क्रम संख्यांक कहते हैं। आप देख लीजिए जिस हरिपत्र मुद्रा को आप प्रयोग में ले रहे हैं उसका क्रम संख्यांक यहाँ लिख दीजिए। जैसे उदाहरण के तौर पर 101 बताया है। विशेष प्रकरण में सामान्यतः यहाँ निरंक आएगा। विशेष विवरण में सामान्यतः यहाँ पर निरंक ही हमको लिखना होता है। अब भाग दो देखिए, हरिपत्र मुद्राओं का हिसाब। इसमें पहला पॉइंट है प्रदाय की गई हरिपत्र मुद्राओं के क्रम संख्यांक 101 से 103 उदाहरण के तौर पर बताया है। आप अपने को प्राप्त तीन हरिपत्र मुद्राओं के क्रम संख्यांक यहाँ पर लिखेंगे। जैसे मान लीजिए आपको 101 से 103 प्राप्त हुई तो 101, 102 और 103 है, तो 101 से शुरू करके 103 तक हमने लिखा है। उसी तरह से आप अपनी हरिपत्र मुद्राओं के क्रमांक का यहाँ उल्लेख करेंगे। प्रदाय की गई कुल संख्या तीन होती है।
उपयोग की गई हरिपत्र मुद्रा एक होती है। रिटर्निंग ऑफिसर को जो हरिपत्र मुद्राएँ वापस की गई उनकी संख्या तीन में से एक घटा देंगे तो दो बचेगी। इसके बाद कटी फटी पत्र मुद्राएँ यदि कोई हो तो उनके क्रम संख्यांक। सावधानीपूर्वक साथियों हरिपत्र मुद्रा का उपयोग कीजिए, उन्हें कटने फटने मत दीजिए, तो यहाँ पर आप निरंक लिख सकेंगे। इसके साथ ही साइड में मतदान अभिकर्ता के हस्ताक्षर वाला एक हिस्सा है। आपके मतदान केंद्र पर जितने मतदान अभिकर्ता आते हैं आप उनके हस्ताक्षर यहाँ पर करवा लीजिए। साथियों, ये बहुत ज़रूरी काम होता है, इस बात को ध्यान में रखिए और हस्ताक्षर अवश्य करवा लीजिए। उसके बाद स्थान बोकराटा, आप जिस स्थान पर मतदान करवा रहे हैं उसका नाम लिखें। तारीख 17 नवंबर 2023। पीठासीन ऑफिसर के हस्ताक्षर कर दीजिए डॉट डॉट वाले स्थान पर, और नीचे पीठासीन ऑफिसर अपना नाम भी लिख दें। इस तरह से यह हरिपत्र मुद्रा से संबंधित प्रारूप बन गया है। दोनों भाग में अंतर यह है कि भाग एक में उपयोग की गई हरिपत्र मुद्रा का उल्लेख किया जाता है, जैसे यहाँ पर किया गया है, और भाग दो में जितनी हरिपत्र मुद्रा मिली है उन सब का हिसाब लिखा जाता है। यह इन दोनों में अंतर है। बहुत सावधानीपूर्वक इसको भरने की आवश्यकता है। इसे अच्छे से आप सीख लीजिए, वीडियो को एक दो बार देख लीजिए। साथियों, इस चैनल पर इलेक्शन ट्रेनिंग से संबंधित जो वीडियो अपलोड किए जा रहे हैं वो आपको कैसे लग रहे हैं, क्या उससे आपको मार्गदर्शन मिल रहा है? यदि हाँ तो कृपया कमेंट बॉक्स में लिखिए। ये भी बताइए कि आप किस विषय पर वीडियो चाहते हैं। साथ में इस बात का उल्लेख करना न भूलें कि आप मध्य प्रदेश के किस ज़िले की किस विधानसभा के रहने वाले हैं। महत्वपूर्ण बात आप तक पहुंचाने का अवसर देने के लिए करियर एडवाइस चैनल की संचालिका प्रीति गुलवानिया जी जी और उनकी परिश्रमी टीम के प्रति बहुत बहुत आभार। आप सभी को शुभकामनाएं। नमस्कार।